हेलो दोस्तों, वेलकम बैक. अगर आप हैं Class 9th के स्टूडेंट तो मैं आप सभी के लिए यहाँ पे आप सभी के लिए साइंस का subjective क्वेश्चंस लेकर के आ चुका हूँ आप लोग के भारी डिमांड पर। आप लोगों से मैंने कहा था कि आप लोग 100 लाइक करिए, आप लोगों ने 200 से ज़्यादा लाइक कर दिया, उसके लिए आप सभी का थैंक यू। तो चलिए अब हम लोग इस वीडियो में आगे बढ़ते हैं और सारे subjective क्वेश्चंस को पहले देखते हैं और उसके बाद इसके आंसर्स को बनाना हम लोग शुरू करेंगे। तो हम लोग चलेंगे सीधे इसके subjective क्वेश्चंस की ओर। जी हाँ दोस्तों, आप लोग जो ये पेपर देख रहे हैं वो 100% आप लोग का ओरिजिनल पेपर है और यहीं से आप लोग का सारा का सारा सवाल रहने वाला है। और आप लोग जब आप पिछले दिनों में जब एग्ज़ाम देने गए हैं, अगर आप लोग का मैच किया है तो आज भी, आज का जो भी मैं पेपर आपको प्रोवाइड करा रहा हूँ वो भी आप लोग का 100% मैच करने वाला है। तो आप लोग वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिए और, और इसे अपने अपने दोस्तों में ज़रूर शेयर करिए ताकि उनको भी इसके विषय में जानकारी मिल सके। तो चलिए हम लोग आगे बढ़ेंगे और चलेंगे subjective आंसर्स की तरफ। तो यहाँ से आप लोग का subjective आंसर्स स्टार्ट हो रहा है, तो आप लोग इसको जो है आराम से देख करके लिखिए। यहाँ पे आप बहुत सारे बच्चे कमेंट करेंगे कि इसमें आप लोगों ने क्वेश्चन ही दिखाया नहीं, तो उससे आपको मतलब नहीं है। यहाँ पे आप लोग का जैसे क्वेश्चन नंबर 1 में लिखा हुआ है उसका आप लोग का यहाँ पे आ, उसका आंसर आप लोग को मैंने यहाँ प्रोवाइड करा दिया। अगर ये नहीं आए तो फिर आप जाकर के हमारे वीडियो में कमेंट कर लीजिएगा और जो भी कहना होगा कह लीजिएगा, परंतु यहाँ पे आपको जो बताया जा रहा है वो 100% ट्रू है। तो चलिए यहाँ से पहला का जो आंसर है आप लोग का वो है जड़ता गति ने अपने राज्य में आ, किसी भी परिवर्तन आ, के लिए किसी भी भौतिक वस्तु का प्रतिरोध है, उसके लिए गति, दिशा या बाकी स्थिति में बदलाव शामिल है। इस तरह निरंतर वेग में एक सीधी रेखा के आगे बढ़ने के लिए वस्तु की प्रवृत्ति है। यहाँ पे आप लोग दूसरा भी इसी तरह से आप लोग देख सकते हैं, दूसरा का आप लोग का आंसर यहाँ तक हो गया। अगर कोई चीज़ समझ में नहीं आ रहा है तो आप लोग कमेंट कर सकते हैं, उसका जवाब मैं 100% देने की कोशिश करूँगा। उसके बाद तीसरा यहाँ पर आप लोग का देख सकते हैं, तीसरा का आप लोग का आंसर दिया गया है, यहाँ से आप लोग का यहाँ तक है। आप लोग आराम से इसको रोकिए, वीडियो आराम से लिखिए। उसके बाद है चौथा नंबर आप लोग का जो स्टार्ट है, यहाँ पर से आप लोग का स्टार्ट है और यहाँ पर आप लोग को यहाँ तक आ जाना है। यहाँ तक आप लोग को इसको मैं थोड़ा छोटा कर दे रहा हूँ ताकि आपका एक फ्रेम में दिखे। और जिसके बाद आप लोग इसकी या तो इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए या फिर आप लोग इसको लिख लीजिए। अगर आप लोग के स्कूल में मोबाइल ले जाने के लिए अलाउड है तो यहाँ पे स्क्रीनशॉट ले लीजिए, अन्यथा की स्थिति में आप लोग जैसे भी इसको ले जाना चाहते हैं ले जा सकते हैं। नौवां नंबर में आप लोग अगर यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे नौवां नंबर आप लोग के लिए यहाँ पे आंसर है, उसका आप लोग का आंसर हम लोगों ने बहुत ही यहाँ से मेहनत से तैयार किया है। तो आप लोगों, आप लोग से रिक्वेस्ट है कि आप लोग इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के बीच शेयर करें ताकि जो है यहाँ पे बहुत से ज़्यादा यहाँ पे सब्सक्राइबर हमारे पास आ सके। और साथ ही आप लोग को अगर वीडियो पसंद आ रहा होगा तो लाइक करें और इसमें हम लोग एम रखते हैं कि कम से कम 300 प्लस लाइक आ जाना चाहिए। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं ये हो गया आपका 11 का आंसर। उसके बाद आप लोग का यहाँ पे हो जाएगा 13 का आंसर। आप लोग आराम से वीडियो को रोक रोक कर करके यहाँ पे लिख सकते हैं और यहाँ पर ये वीडियो यहीं पे ख़त्म हो जाएगा। तो इस वीडियो में हम लोग, हम लोगों ने आपको बताया साइंस के टोटल subjective क्वेश्चंस को। तो आप लोग को ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके बताएं। Thanks for watching. आप लोग से मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।